तब तक मैं कुश्चन लिख देता हूं जब तक बच्चे आएं ऐसी तीन संख्याय लिखिए जिनके दसम्लों परसार थोड़ा सा इंतजार कर लो आप लोग बच्चे आने दो पहले दो मिनिट इंतजार कर लो बस और इंतजार ना करो शेयर करो आप लोग जिससे बच्चे जूड़े हैं नहीं तो इंतजार है करते रहों आपके पास अगर एक दूतीन मुबाइल है तो समय चला लो जिनके दसम्लों परसार जिनके दसम्लों उतर दिख रहा है देख रहा है तो कहें मौका छोड़े हैं दसम्लों परसार अनवसानी अनावर्ती हूँ अनवसानी अनावर्ती हूँ देखिए अब मुझे लगता है कि बच्चे आ गए हैं अभी कुछ और बच्चे हैं प्रिया पटेल कमेंट आ रहा तुम्हारा ठीक है सुर्जीत कुमार सबका कमेंट आ रहा है वह यह सभी बच्चे अपने वाट्साप स्टेटस में कलास की लिंक को लगा दीजिए जैसे तुम प्यार मोहबत वाले नगमें लगाते हो ना वसे इसको भी लगा दो कुछ बच तुरन दबा के सेर करो 100 पूरा करो और स्टार्ट करो नहीं करो जान लो सेर नहीं करते हो बस यह कै तो इससे लग रहा है कोई हम मतलब बिजलिक मसीन है कि बटन दबाए तो बस शुरू हो जाए पहले अंड्रेड बच्चे तो पूरा करो ना आब थोड़े से और बच्चे है जो बच्चे नहीं सेयर की हैं फटा फट सेयर कर दें सेशन को लाइक कर दें बस हम सुरू करें हमें थोड़ा साूक लगी है करEM के यहां भासरड़ दें भासरड़ा तो मारा नहीं यह परदान मंत्री जी देते हैं पिछले साथ साल से दे रहे हैं हम थोड़ी भासरड़ देने वाले आहलो ज़लो तो भाईयों और बहनों कहके हम नहीं बोलने वाले हैं कि समझ रहे हो ना जो बच्चे सेर करने गए हैं वह आई रहे होंगे जैसे आएंगे वैसे पूरा हो जाएगी संख्या मुझे पता है तो भाम कमेंट आ रहा बच्चा रभी राज बोल रहे हैं सीडी पर पढ़ा हो अच्छा लगता बेटा अच्छा तो बहुत कुछ लगता जिन्दगी में जो अच्छा लगता है जरूरी नहीं हो हमारे लिए अच्छा ही हो इसलिए जो अच्छा लागे उससे दूर रहा हूं आग अधित जार करें किसी के आने का कि 100 लाइव हो जाए तो सुरू करें अगर तुम्हें पढ़ना है तो फटा-पट सेर कर दो अधित जार करें कि 100 लाइव हो जाए तो सुरू करें जल्दी से शेयर करो सभी बच्चे अपने वाटसअप ग्रूप में हर जगा शेयर करो फटा-फट जिनका वीडियो नहीं चल रहा इस दीगे लिंक पर किलिक करें तुरंट चलेगा जिनका वीडियो नहीं चल रहा उनको देखो मैं लिंक बेज़े देता हूं जो आ गए हैं वो नहीं जाएंगे सिर्फ सेयर करने जाएंगे बस तुरंट आएंगे अब हम एक मिनट और रुकने वाले हैं क्लास शुरू हो रही टाइम हो चुका है बच्चा क्योंकि दस मिनट लगता है लोगों को नोटिफिकेशन मिलने में अगर आपका नहीं चल रहा था तो देखो आब आपका चलेगा आजया चौधरी सिवं चलो बच्चा फिर अगर बच्चे लगभग जुड़ गये हैं पूरा हो गये हैं बाइज जो बातचीत करेंगे पहले समझ लें उन्हें हम ब्लाक कर देंगे बीना कुछ बोले अगर तुम्हें पढ़ना है तो ठीक है अगर किसी जुगाड के लिए हो तो बेटा यहां फिर निकल लो तुम नहीं बहुत मार पढ़ेगी समझ रहा हो ना जिनको पढ़ना सिर्फ वही रुकेंगे बाकि निकल लो तुरंद कल ले सिर्फ पढ़ने वाले रुकेंगे बस हलो काचल कैसी हो पूजा तुम कैसी हो तो हम लाते लात हमारेंगे जान लो अगर इसा किया तो समझ रहे हो ना थोड़ा सा बुरा लग रहा होगा सुनके लेकिन तुम समझ रहे हो चलो तो बच्चे जुड़ गए हैं फिर सुरू करते हैं आज की क्लास गुड इबनिंग इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी मैरा आज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने फरिवार पी वी आरे स्टेडी में तो बच्चों कलास नाइन थी की आपकी मैथमेटिक्स की लाइब चल रही थी जिसमें आप लोगों ने अभी तक पांच कलासे पढ़ लिया है और छाटवी कलास आज आप पढ़ेंगे छाटवी कलास में हम पढ़ेंगे इकसर साइज नंबर इकसर साइज नंबर कौन सा 1. 1.3 का कुश्चन नंबर 7 ठीक है 1.3 का कुश्चन नंबर 7 अगर आपके पास NCRT किताब है तो चाहे आप CBSC बोर्ड के हैं UP बोर्ड है विहार बोर्ड MP राजस्थान बोर्ड हरियाना बोर्ड केरल करनाटक कोई भी आपका बोर्ड है कहीं से भी आप हो आल इंडिया में भा तो आपमें यह कुश्चन होगा लेकिन थोड़ा सा आपका चैप्टर या फिर आपका एकसरसाइज आगे पीछे हो सकता है लेकिन यह है आपकी किताब में कहीं न कहीं ठीक है इसलिए समझना है सबको पढ़ना है सबको बाद में किताब खोजोगे मिल जाएगा यह किताब संख्याएं लिखिए इनको हम इंगलिस में भी बताएंगे हमें क्या करना है त्री ऐसे नंबर रिटेन करना है यहां पर लिखना है तीन ऐसे नंबर जिनके डेसील इक्सपैंशन ते सामलों परसार का मतलब होता बच्शों डेसीमल इक्सपैंशन अनावसानी अना वरती बड़ी खतरनाक हिंदी है नान टर्मिनेटिंग एंड नान रिपीटिंग समझ रहे हो ना जब मैंने सुरू किया था नंबर सिस्टम बताया था बैटा कि टर्मि क्या होता है बहुत अच्छे से पढ़ाया था तब तो तुमको काजल याद आ रही थी तो कहां से आएगा चलो देखो समझो मनोच सिंहारा समझ में न बच्चा तो देखो अगर हम अंडर रूट टू इसके दसमलो परसार की बात करें तो हमको भी पता है तुमको भी पता है वन पॉइंट फॉर वन फॉर ऐसे सम्थिंग होता डाड डाड ये खतम नहीं होता है बोलो खतम होता है क्या ना तो खतम होता नहीं रिपीट होता है मैंने बहुत पहले पढ़ाया अगर तुमने पढ़ा होगा तो तुम्हें मालूम है नहीं पढ़ाया तो बगवान जाने यह छटवी कलास है अगर आपने इसके पहले की पांच कलास नहीं देखा है तो आप देखो डिस्क्रेप्शन में आपको लिंक मिल सकती है आप उस पांच कलास को देख लेना एक काम और भी कर सकते हो आप लोग वो क्या है ना चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है उसमें भी पिछली पांचे कलास हैं उनको देख लेना भाई तुम साइलेंट हो जाने तुम को तुम फोड के बहार देंगे तुमको नहीं मालू हमारे बड़े नालायक लड़के हैं वहर समय फोन करते हैं चलो तो अगर हम अंडरूट तीन की बात करें तो इसका क्या होता है थ्री पॉइंट क्या होता भाई वन फोर वन सम्थिंग होता है ना वन फोर वन सम्थिंग फाइब नाई ऐसे कुछ होता है आप लोग कहोगे यह क्या है कहां से आता है कहां से आता है भाई यह रिपीट नहीं होता ना तो यह खतम होता है यह ऐसी बीमारी है ना बहुत बड़ी महामारी है, एक कोरोना की दादी है, ना तो रिपीट होगा ना खतम होगा, पाई कमान आप सभी जानते हो, पाई कमान कितना बोलते हैं, अरे यह पाई यह कमान है दादा जो मैंने यहां रखा है, 3.14159, यह पाई वाला ही है, इसका वाला देखो अभी हम इस को निकाल के दिखाऊंगा कैसे आता है, देखो ध्यान दो, यह 1.7 something आता है, देखो भी है यह आता कैसे है, मैं बताओं इसके बारे में क्या, हाँ, समझो इधर साइड में, बेटा पवन यादो पढ़ लो तो अच्छी बात है, इमान सु बर्मा, ठीक है, गूड इमनिंग देखो समझो, पच्छों जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि चार कवर कमूल क्या होगा, तब तो तुम लपाक से बता दोगे कि गुरुजी दूए होगा, अगर मैं तुम से पूछूं कि पचीस कवर कमूल क्या होगा, तो ललू लाल बता देंगे पांच होगा, लेकिन अगर मैं तुम से पूछूं कि भाई या दूई कवर के मूल कितना होगा तो तुम लटक जाओगे जुरा अनाम जाई से तभी तुम्हारे मुझे आवाद नहीं निकलेगी कोगे दूई कखा होगा हम इसका तो होता ही नहीं है होता है इसका दसंबलों में होगा आप सीधा फीधा इसका नहीं निकाल पाओगे तो इसकी लंबी विभाजन वाली जो है वो क्या करेंगे हम किरिया करेंगे देखो जो बहुत ज्यादा कमेंट कर रहें इधर उदर कर ना उनको हम तुरंत भी बलाक करवा रहें फिर उनका कमेंट नहीं आएगा बिटा इसलिए अगर पढ़ने आयो तो पढ़ लो करंत फमार पढ़ो इंधि एंगली सब में बता रहें बच्चा पढ़ना है तो पढ़ लो नहीं पढ़ना है तो जाओ कहीं कुछ और करो जरो समझो तो देखो डो का जो हम यहाँ पर वर्गमूल निकालते हैं बच्चों वो कैसे करते कुछ ऐसे करते हैं हमें क्या करना है दो का वर्गमूल निकालना है तो इसको कहां लिखेंगे भाईया यह लिखेंगे न क्या है यह दो कि दस हमलों के बाद कितने अंक तक निकालना है कि दस हमलों के बाद कितने अंक तक निकालना है इसको तो तुमें फालतु कुल हर जगा सबसा दीया अध इनके क्या करेंगे बनाते जाते हो आप इनके जोड़े क्या करोगे आप इक पूर्डोबर्ग नहीं है उनका भी आजाएगा समझो नंबर है दो यहां पर दसमलों लगा के हमें जितने अंक तक निकालना है देखो एक जोड़ा तो यह बन गया पहले जैसे पांच अंक तक निकालना है तो हम 00 के करे मिला के पांच जोड़ा बनाएंगे यह देखो दो ज मतलब साइट दिखा देता हूं थोड़ा यह काट रहा है यह लो चलो आप समझो तो बच्चों यह भाग विदी से एक परकार से वर्गमूल यहां पर हम आपको दिखाएंगे कि अंडर रूट दो कमान जो तुम अभी तक रटे हो नाइन टेंथ में बता जाता बेटा कि र हना कि इसी कुरट लेते हो लेकिन आता कैसे मैं आपको यह धिक आने वाला हूं आ ते खो कि depressed में तक में दिया रहता है अदर कैसे कहां से निकलता पाइदा कहां से होता है वह दिखा रहा हूं तुमें चलो अब इसमें कितनी बार जाएगा यह वन में वन बार जाएगा यहाँ पर ध्यान देना थोड़ा सा यहां एक आपको कंसेप्ट सीखना बच्चा कि अगर हम वन बार भाग ले जाएंगे तो हम य कितने में समझ में आ रहे हैं देखो आप यहां पर भी क्या करेंगे हम वन ही लिखेंगे लेकिन यहां पर कहां से आया यहां इसका अपस में गुड़ा होता है यहां पर घटालो बच्चा कितना आ गया वन और ये जुड़ता है लेकिन एक बात ध्यान रहे इसको जोड़ने पर जो आएगा यहां चिपकाई की नहीं लिखोगे सटा के इससे थोड़ा दूर लिखोगे मतलब इधर एक गिंती लिखने की जगा बची रहने चाहिए समझ रहे हो कि नहीं सभी देखो अब आगे चलो तो बच्चों ये तो हो गया अब हमें दसमलों के बाद वाला जोड़ा उतारना है क्योंकि दो का भाग अब उन में जाएगा नहीं तो हम उदर से दो जोड़ा उतारेंगे जीरो वाला ना बच्चा ठीक है अब ये है दो ये है सो अब अगर हम तुम से कमेंट किया जा रहा सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो लिख रहा है यार एक सग्मिंग बेटा तुमरी जिन्दगी बिना एक गेम बन जाएगी और तुमको लोग खेलेंगे इसे लुड़का-लुड़का के समझ रहे हो ना तो पढड़ लो पढ़ लो नहीं कुछ नह देखो कि एम जी के बैटा तुमको तुम तुरंत बलाग कर देंगे निकल लो बाग लो चलो अब समझो कितनी बार जाएगा मैंने पूछा कोई नालायक नहीं बताया लगे है चैटिंग करने में लाइब के लिए इसलिए इनके चुनना काड़ता है ने लाइब करो लाइब करो तो यह सेटिंग करें बस इनकी जिन्दगी उसी में है उतने में ही जिन्दगी है नाइन् मैंने दसमलों के बाद का यहां उतारा तो उपर क्या के दश्क घटनिवेस यह अलग तरह खी है अगर एक बार ले जाएंगे तो उपर भी एक लिखेंगे यहां भी एक लिखेंगे देखो समझो यहां भी एक लिखेंगे और यहां भी एक लिखेंगे और इसका ऐसे गुड़ा होता है यह समझते चलो एक बार ले जाने का मतलब है बच्चा यह कई साएगा दूई बार ले जाने का मतलब क्या पता है देखो बच्च जाएगा कितनी बार भाईया कितनी बार जाएगा चार बार जाएगा ललू समझ लो प्यार से यह भाग विद्धी से वर्गमूल इसमें तुम्हें पढ़ा रहें कि रूट दूई कमान जो 1.414 रटे हो यह तुम्हें मिलता कहां से आता कहां से मैं वो निकाल रहा हूं ठीक ह समझ लो देखो इस तरह से अगर हम बात करें तो अनुभो के आधार पर आप कर लोगे बच्चा यह फोर बार जायेगा कितनी बार जायेगा चार बार मनोच जीवम कुसवा हां बहुत अच्छे बाई जी बेरी कुड चलिए तो कितनी बार जाएगा यह चार बार जाएगा तो बच्चों चार चुका सोला चार दुना आठ एक नो गटाने पर भी चार आएगा यह इधर जूड जायेगा चार चार आठ इधर थोड़ा दूर में लिखना याद रखना जोड़के यह नहीं कहीं सटाइद दिवाल में नहीं जगार अने देना चार चार आठ और यह तो बच्चा अगर यह चार बार गया तो उपर खुपढ़िया पर भी चार लिखना है क्योंकि वही तो आपूर निकाल रहा ना वही तो काम का होगा ना अमारे बाद में आगे समझो देखो कलास को पूरा देखो अगर गड़ित पढ़ना है तो बच्चा जाना नहीं बच्चों यहां पर 28 हो गया यव को अभाद में दूसरा जोड़ा के यहां पर उतार लिया अब आगे समझों अब यह 28 हो गया ना अब बताओ कितनी बार जाएगा इसमें भाग कोई बता एनीवन पाँच्छा अगर हम दो बार ले जाएगा इसवाग और एसवता है युक् Civ ने जाएगा यहां पर भाग अलग तरह की जाती है अगर आप पढ़े हो तो समझोगे ठीक है तो बच्चा अगर तुम एक बार ले जाओगे यहाँ पर तभी दाल गलने वाली है अगर दुए बार ले गए न तो दाल गले की नहीं गड़बड़ा जाएगी तो वन बार जाएगा यह तो 281 आएगा उपर वन जाएगा तो तुम्हें इतना तो समझ में आ गया कि 1.41 यह कैसे आता इसमें न अब इसको घटा लो और बगल में जो जगा है वहाँ पर करें क्या देखो यार अब तो इसमें जगा ही नहीं है थोड़ा मुझे जगा करनी पड़ेगी सकेते में समधियान करना पड़ेगा मैं नीचे दिखाऊंगा आज चाहे तुम मेरा कुछ अलगए चीज देख लो यहाँ पर जो पिक्रेट चीजे हैं लेकिन मुझे दिखाना पड़े इनको घटालू कितना आएगा भया संकर राज बताओ कितना आएगा इनको घटालू यह 9 आएगा दस में से गया नौ यह 9 में से 8 कैक यह इसमें सुधार गया था यह हो गया उन्नीस एक सो उन्नीस आएगा ना विबहुत अच्छे बाई चिराग बेरी गुड तो बच्चा नीचे आपको थोड़ा कम दिखरा होगा मैं थोड़ा camera नीचे करके इसको आपको पूरा clear करवा दूँगा आप मुझे बताओ यह कितना बार जाएगा भाई यहां पर देखो और देखो इसको आया है अब इसमें भाग तो सिदा विधा जाएगर नहीं तो हम एक काम करेंगे वो क्या है एक काम करेंगे उपर का देखो मैंने एक जोड़ा उतारा था यहाँ पे एक यहाँ पे दो जोड़ा मैंने उतार लिया है दो जोड़ा मैंने उतार लिया है तो जो जो मैंने उतार लिया उसको चिन्धित कर देंगे यह मैंने उतार लिया यह उतार लिया अब हम उपर से तीसरा जोड़ा जीरो नीचे उतारेंगे तीसरा जोड़ा नीचे उतारेंगे तो ये जोड़ा मैंने क्या किया नीचे उतार लिए अच्छा अगर मैं ना उतारता वो जोड़ा तब क्या होता ना उतारता तो क्या होता वह यह ना उतारता तो यह 282 जो है अगर वन टाइम ले जाता न तो 2831 हो जाता कितना हो जाता 2831 बहुत जादा हो जाता अब कितनी बार जाएगा सोचो जरा इसको थोड़ा पास में लिख का दो चार बता रहे हो और को फ्र tiden ठीक के बच्चो देखो चार बार जाएगा है अब मैं नहीं और आर्टा शालते घैरअग यया आर जाएंगा क्योंकि मैं कई बार बता इसको गटालो इसको को इसको चार बताओ टासमें से च्छे गया है चार 9 में से 9 गया 0, 8 में से 2 गया 6, बस हो गया 604 आया, बच्चा इनको जोड़ लो 4-4-8, पुड़ा इदर जगा छोड़के लिखेंगे, और ये 2, ये 8, और ये 2, इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं न बच्चा, तो भईया जो मैं 4 बार ले गया था, ये 4 उपर भी तो लिख रूट 2 कमान निकाल रहा हूं मैं कैसे होता दस हमलों में, यही तनी जो यहाँ पर जाए हो रही ना, इसी लिए हो रही, जो तुम्हें याद कर वा जाता ना, याद कर ले, रूट 2 कमान 1.414 होता है, याद कर ले, अच्छी किताब मूप मूँ 214, इसे में से जनम लिता है वो याद कर लो यहां से मतलब समझ लो तो अब कितनी बार जाएगा भाई और ले जाए कि नहीं दसंबलों के बाद मैंने तीन अंक तक तो ले गए लेकिन एक अंक हम और ले जाएंगे इतिहास रचना है चलो उपर से एक जोड़ा और उताल लो अब बताओ यह कितनी बार जाएगा कोई सोच के बताए मुझे कितनी बार जाएगा भाई राहुल पांडे बताओ कितनी बार जाएगा विजय मिसरा अचा देखो यह कितना है 8400 और यह कितना है 2828 तो भाइया यह 2828 है मतलब 2828 है अगर हम वन बार ले जाएंगे तो 28281 आएगा एक बार ले जाने पर 28281 आएगा एक बार ले जाने का मतलब ऐसा इस्ट्रेक्चर बनेगा लेकिन यह 28,000 के लगभग आएगा वो 60,000 है तो फिर क्यों ना हम दो बार ट्राई करें क्योंकि वन टाईम में बहुत कमा आ रहा है तो दो बार अगर हम ले जाएंगे देखो बच्चा दुई दुना यह 4 दुई अठे 16 आशी ले एक दुदुना चार एक पांच दुई अठ पांच सो चाहेगा बच्चा यहां पर तुम दुई लिखोगे यहां पर दुई लिखोगे नीचे बहुत ओबर हो रहा है ना यहां से एक बात आपको और समझ में आई होगी कि अभी इनको घटाओगे फिर कुछ आएगा फिर कुछ आएगा मतलब यह कभी खतम नहीं होने लोगों की पीड़ी जिए आएज थी हुआ ड़हा हुआ पस लोग कि लड़की की सादी देखेंगे जहा हुआ हो यह सरकारी देश वाला मतलब किरम परेट शक्रटा हो किसी सरकारी आफिस में लेकिल प्राइबिझ में लाख हो का का म कामS किसमानस्रिता को बदलिए, चेंज करिए, कुछ भी करिए, सरकार को गाली मत दीजिए, हम भी रोधी हैं, लेकिन अपना कुछ करिए, हमारा ये मानना है, समझ रहो ना, ये उत्तर हो गया आपका, ये क्या हो गया आपका, उत्तर हो गया, क्योंकि ये आने वाला है, मतलब खतम होने वाला है नहीं, ये खतम होने वाला है नहीं, ये अभी ऐसे आता जायेगा, आता जायेगा, आता जायेगा, कभी खतम नहीं होगा, तो बच्चा इसके आगया एक थिया, उर लिखलों में मिल गया दो किAudi से इसलिए पर घॉंट कर दिये थे मतलब यहां पर तुम्हें चीज देखो क्या कोई गिंटी बार बार-बार रीपीट हो रही है कि इसमें कोई उमीद है कि कभी खतम होके जीरो हो जाएगा नहीं कभी नहीं होगा क्योंकि उपर से तो हम जीरो बार बार उतारी सकते हैं नीचे कभी जीरो नहीं होगा यहां से हमें यह सीख मिलती है यह के नंबर कैसे हैं जिनके दसमलों परसार अनौसानी अनावर्ती हो उसमें से यह नंबर जल्दी से इस कलास को तुरंद लाइक करो फिर देर ना करो ऐसे मज़ा नहीं आए गिया जल्दी करो भाई तुरंद फटा फट लाइक करो जल्दी से सभी साथी इस सेशन को तुरंद लाइक करिए उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें बहुत जल्दी करिए चलो बेरी गूट बेरी गूट बहुत अच्छे है Res helped जो नहीं क्रमेंट्ट कर रहे हैं वो चैनल संब्सक्राइब नहीं करें स्यंपोमर सब्सक्राइब कर लो और जो तो सब्सक्राइब कर रहे वह मुझे पता हैं इच्छा कुमारी आद देखें भी उप जलो ठीक है तो बच्चा इनको हम मिटाएंगे अभी स्क्रीन साट ले लो फट से जल्दी से आपके पास 10 सिकेंड का टाइम है स्क्रीन साट निकालो मैं इसको मिटाऊंगा जल्दी करो मैं इसको ला रहा हूं आपके लिए भी गो के करेंके चयों आप एक बात बताओं क्या इसी तरह से आप तीन का निकाल लोगे कि नहीं अंडरूट इंकाल लोगे से अब फॉप निकाल लोगे कि नहीं सभी बोलो हाँ नहीं यह शान्नो सभी बच्चे बोलो अरबिन्द निकाल लोगे ना रवि राज शुरेंद्र सिंग सेले राज नूब है नूब नाम है इनका यन डबलू नूर लिख लेती तुम तब भी अच्छा लगता है अब नूब लगा लिया ऐसे से नाम भी आ रहे हैं ने ब्रांड के कोई पंकज रखता है तो उसका बैया रंकज रख लेता है मतलब इसका कोई मतलब भी न रहे बेटा नीचे उपर सब दिखाई दे रहा है उसके नीचे कुछ ठाइए नहीं जहां तक दिख से कुछ नहीं था तो आप लोग अब मुझे पता है कि अंदरूर तीन कभी इसी तरह से निकाल लोगे तो बच्चों यह आपका जो क्वेस्च है ना एक्सरसाइज 1.3 का कुईस्चन नंबर काउन सा था भाई खतम होता है देखो पच्वा कल मैंने बताया था कुछ लोग कन्फ्यूज थे तुम्हें फिर से बताऊं क्या सिर्फ भाग करना है बस बहुत लंबा सा भाग जाता है कर लोगे न सभी कल मैंने लगाया था इस बहुत लंबी भाग जाती है 16, 17 गिंती में जाती है तो बहुत बढ़ा हो जाता है बोर्ड में आता नहीं कर लोगे न इसको भाग करना है भाग करके लगदिना 16, 17 अंक तक जाएगा बस बाभव न, बुज्ऑल, बन्वारी आर्ट वन्न आपका चैनल आज ही जोईन किया है पहले की कलास देखने के बाद लाइब कलास देख पाऊंगा बबुवान जी बिल्कुल देख पाऊंगे बच्छा क्या नाम है तुम्हारा आजीब का नाम है बई जाओ चलो ठीक है बनवारी चैनल की प्लेलिस्ट में है जो पहले पांच कलास वी उससे देख लेना तो इसको मैं छोटा करता हूं उपर करता हूं उसके बाद फिर आगे बात करता हूं के बारे में आज आज आपका 1.3 खतम हो जाएगा एक्सरसाइज 1.3 इंडिंग होने वाला बहिया बच्चा है चलो सभी बच्चे कापी किताब लिये हो की नहीं देखो यार किताब लेके पढ़ा करो खाली हाथ तमासा नहीं देखा करो चलो तो आब कौन सा बताएं और उन है साथ नमबर हो गया आठ नमबर कर लोगे की नहीं को प्रसर नमबर कराओ कुष्चिन एककसरसाइज 1.3 2 इसी 1.3 कौंसा नमबर कराओ कि अ मुझा पुटा जि 팔च मैंसे अथर नमबर करें हो इन यह को यार क्यों मिझाना पड़ता यहां पर और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है तो थोड़ा टाइम आपको मेनेज करना पड़ेगा क्योंकि आफ लाइन क्लासे पढ़ रहे हैं इसमें जो मज़ा है ना वह ऐसे मज़ा कहा है देखो बच्चा आठवा में कह रहा है कि पर्मिय संख्याओं पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा के बीच कि तीन अलग अलग पर्मिय संख्याओं लिखिए अलग-अलग तीन पर मीर संख्याएं पूछ रहा है किसके-किसके? देखो क्यूटन देखोय है आपर समझो तो क्विश्चन समझो beliefs क्यूटन नमबर अठ्मा पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा इनके बीच की तीन पर्मिय संख्या है, पूछ रहा है, अलग-अलग, तीन पर्मिय संख्या है, तो बच्चा जो पांच बटा साथ है, इसको तुम भाग करो, पहले मुझे बताओ कितना आएगा, स्याम सुंदर सिंग, भाग करके देखो बच्चा तो, इसको भाग करोगे, तो इतना लग-बग आएगा, जो की बार-बार रिपीट होगा, अब भाग करके देखो, पांच में साथ से, अब तुम भाग करना जानते हो, इतने बड़े ललू-लाल नहीं हो कि मैं तुम को ये भ अरुन मिस्रा, चलो फटा-फट लिखे जाओ भाई, देखो क्वाल्टी बिल्कुल HD में दिख रहा है न, चलो, और ये जो छोटके ललू है, ये कितना आएंगे भाईया, 0.81 लग-बग आएंगे, इनके उपर बार सबके चुर्की में बार जम गया है, बड़े हो गया है, कह रहा है कि इन दोनों के बीच में कोई तीन पर्मिय संख्या लिखिये, कितना लिखना है, तीन पर्मिय संख्या लिखना है, तो बच्चा अगर तुम एक चीज देखो यहां पर ध्यान से, वो का है, देखो, तो अगर हम इसमें इनके सारे नंबर छोड़ने किनारे वाले, यह हमें मिलता है 0.71, बोलो मिलता है कि नहीं, 0.71 मिलता है न, और 7.1 के बाद क्या है, 4 है, 2 है, 8 है, 5 है, मालो कि हम इसे पूरा नहीं लिखते हैं, यह क्या है, 8.1 से है अगर वैसे देखें तो 71 पैसा है, य अगर हम इसके नीचे बात करें, तो 0.71, 1 के बाद 2 भी तो होगा, 4, 2, डाट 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 जो भी, 0.73, 4, 2, डाट डाट, 0.74, 4, 2, डाट डाट डाट, और ऐसे करके, जब यह आगे बढ़ता जाएगा, एक एक बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा तो बच्चा नीचे जब बढ़ोगे, नीचे बढ़ते आओगे, तो एक समय आएगा जब 0.81 और ये 42 डाट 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 आएगा की नहीं, तभी बोलो आएगा की नहीं, बोलो यास, दुरगा, टिकम, खतिक, भई तुम्हारा नाम बड़ा कठीन है, मैं नहीं ले सकता हूँ, माफी चाहता हूँ, आएगा ना, तो क्या कह रहा था, इन दौनों के पीच में, इन दौनों के पीच में, तीन अलग-अलग पर्मिय संख्याय लिखिये, इरेफिनल नंबर, रेफिनल होता तो हम आणराम से कर लेते, तो बच्चा तीन अलग-अलग इरेफिनल हो गया है कि इसकी कोई किनी भी दो पर्मिय संख्याओं की बीच में अनंत पर्मिय संख्याओं की बीच में इसकी गारंटी है यानि दो रेफनल नमबर की बीच में इनफाइनाइट रेफनल नमबर होते हैं कितने होते हैं इनफाइनाइट होते हैं अनन्त होते हैं आपको समझ में आ रहा है ना हिमानसु जी आ रहा है समझ में राजेस, राजू, इर्फान, साकेत, मनौच, सबको समझ में आराना बच्चा, आराना बाबू चलो लिख लो, तो यह आपका question number 8 हो गया, exercise 1.3, question number 9 देखो, exercise 1.3 का question number 9, देखो जो सिर्फ comment के पीछे पढ़े हैं बच्चा, हम comment नहीं पढ़ेंगे, इस बात को तुम अपने द समझ गए ना, बई मोटा मोटा हमारा यह जबाव है, अगर पढ़ना है, तो कापी किताब ले करके सामको 7 बजे हमारे साथ लाइक जुड़ो, सबसे पहले कलास को लाइक करो, और दोस्तों में share करो, आपके घर में जितना mobile phone है, computer, laptop, जिसमें जिसमें भी चल सकता है, सब मे आवाज धीमा कर दो समय, और एक में जिसमें तुम पढ़ सको, उसमें बैटके पढ़ने लगो, यह काम करो, तो हम बिल्कुल फ्री में पढ़ाएंगे, घर बैटे पढ़पाऊगे, नौ नंबर question देखो, question नंबर 9, किताब लिए हो ना सभी, अच्छा एक नया comment करके बता पल, कितने लोग बुक लिए हो, मैं हर दिन पूछता हूँ, हमारी कोशिस है, तुम हर एक कोई किताब लेके आओ, तेली किताब लेके आओ, बिना किताब के नहीं देखो, question नंबर 9, जिनके किताब नहीं है, वह इसे चाटा गटा इसे देखेंगे, उनको कुछ समझ में न कर रहा है, क्रिष्णा, मिस लवर, अर्पित यादो, अनुप मिसरा, बुस्पा, राहूल, सभी बहुत अच्छे बच्चे हमारे इतने, सुन्दर बच्चे हमारे हैं न, इतने अच्छे न, कि पढ़ें भले न, लेकिन चाटिंग ज़रूर करेंगे ये, चलो, तो 9 नमबर कुश्चन में कहरा बच्चों, बताईए कि निम्नलिखित पर्मिय संख्याओं में से, कौन-कौन संख्याओं, सदयो पर्मिय और कौन-कौन संख्याओं, आपर्मिय हैं, 9 नमबर कुश्चन एक बार फिर से पढ़ो, एक्सर साइज 1.3, एक्सर साइज 1.3, रक्षा 9 के NCRT गडित, कुश्चन नमबर 9, एक बार फिर से पढ़ो, पर्मिय मिन्स रेफनल हैं, और कौन-कौन संख्याओं, इरेफनल हैं, पहला आप्सन है बच्चा, इसको तुम सभी बताओगे, जो ना बताएगा, उसको पटक-पटक मारेंगे, आज इतना जान लो, क्योंकि तुम लोगों को मैं इतना पढ़ाया हूँ न, इतना अगर किसी बर्धा को पढ़ाता बहल गुद्धी को, वो भी गड़ेश सीख जाता, चलो बताओ, अंडरूट 3, यह रेशनल है कि ए रेशनल है, जो जो कह रहे हैं रेशनल है, वो आर लिख के कमेंट करें, और जो जो कह रहे हैं कि यह रेशनल है, वो आई लिखें, चलो जल्दी बताओ, PIPFF, भईया बाबू नंबर चलदा न, स्क्रिन पे, नोट कर लो, संपर कर ले न, बता दिया जाएगा जो भी कहना चाहते हो, देखो बच्चा, यह अंडरूट 23 है न, यह 23 बड़ा खतरनाक नंबर है, इसकी किसी के साथ सेटिंग नहीं होती है, यह क्या है, एक प्राइम नंबर है न, एक अभाज्य संख्या है, इसका कोई भी, मतलब अपना और एक वन है, जो सारवजानी परधान है, बाकी इन दोनों को छोड़के इसकी किसी से सेटिंग नहीं होती है, मतलब किसी से इसका क्या है मतलब इसका कोई और गुड़नखंड नहीं ऐसा मानों गड़त किबासा में अब मैं सेटिंग का मतलब वह बता रहा हूँ यानि इसकी मित्रता नहीं होती किसी से तुम उसका मतलब कुछ और नहीं समझना यानि इसके जो factor होंगे 1 होंगे और 23 होंगे तो वो संख्या है जिनके फुद और 1 के सिवा कोई दूसरे factor ना हो वो क्या होती है अबाज़े संख्या होती न बच्चा तो यह क्या है E-Refenul Number है यह अपर्मिय्य संख्या है यह पर्मिय्य नहीं है ठीक है तो लिखोंगे क्या यह अपर मिये जल्दी जल्दी करो अभी सबजी लाने भी जाना है अभी लोग बनाएंगे तो उन्हों को लाकी कुछ चीज देना पड़ेगा तभी तो मिलेगा खाने माने कुछ नहीं मिलने माला है चलो जल्दी जल्दी खतम करते हैं अगला हन वर्ग करने देर ना करो पंदरा का है तो ललू लाल अगर पंदरा का है तो पंदरा तो रेफनल नमबर है क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हो जो कि इक्वल है प्यापान क्योंकि इक्वल क्या है ये ये पर्मिये है क्या है ये पर्मिये है कोनो पचीस बता रहा है अरे गधे अगर ये पंदरा का होगा तो पंदरा क पंद्रा में गुड़ा करने पर आ जाएगा ना चलो देखो 15 पंद्रा पच्चे अब कर दो मुझे तो गुरुजी पहाड़ा वह नहीं आता है पहाड़ा नहीं आता ना तो तुम्हें मैं क्या बताऊं पहाड़ा तो याद कर लो 15 पच्चे 55 हांसी लाया साथ और 15 एककम 15 15 लेकिन कुछ लोग सोच रहे होंगे गुरुजी ये के तो तुम 15 निकाल दिया ठेके का नहीं निकाला ऐसे का दुस्मनी रही बच्चवा देखो इसका दसमलो में आता चो भी आता पांच से कम आता और चार फे जादा आता मतलब इसका जो आता चार दसमलो सम्थिं आता द पढ़ाई करने नहीं आया तुम तो अपने जिन्दगी से जूट बोल रहे हो दूसरे की तो बात छोड़ दो है चलो बच्चा अगला बताओ जिरो पॉइंट तीन साथ नौच यह रेफनल है कि ए रेफनल है बताओ पुकबित मीना एंजल तभी बताओ छोटा बए छोटा बताओ न चल बता बे छोटा बता चल जलदी बता जल दी बता जल दी बता जल दी बता यह रेफनल है कि एख़ो अगर आप लोग पोसीज करोगे तो मैस्यमेटिक से बहुत आसान है जो पच्चे गड़ीत में कमजोर है वो पीव यार अरे जो पढ़ेगा दिमाग का परियोग करेगा उसको आएगी साम को साथ बजे लाइप चलता है कच्छा नो का साम को साथ से रात आठ बजे और कभी-कभी अलग टाइम पर भी तुम इसे देख सकते हो वह तुमारा सवभाग वहोगा जाव अलग टाइम पर देखोगी अंदेखी टुर यह क्या है रेसनल है कि यहां पर तुम एक चीज देखना है कि लाइश्ट में कि तुम्हें का देखना है लाइश्ट में यह ऐसे नहीं होना चाहिए 0-3896 6-0 pomo नहीं होना चाहिए अगर डाइट आज मतलब यह कोई अंत नहीं है तो यह नहीं हिसका क्या हो जाएगा हां एक दो तीन चार चाठी है तो चार अंक पर दसंबलों लगा तो नीचे बाद चाठी जीरो बढ़ाओगे ना क्यों समझ में आया ना तो यह क्या है एक रिफनल नंबर है यह पर्मिय संख्या है बोलोगे क्या यह पर्मिय है लेकिन इसमें का जो अगला है वो अपर्मिय है चौथा और पाचमा दोनों अपर्मिय है अगर इसके आगे डाट डाट लगे तो क्या होगा तो वह अपर्मिय होगा ठीक है बेटा कुछ वाहा तुम पढ़ लो तो अच्छी बात है नहीं तुम्हारे नाम जैसा है ना वैसे तुम्हारा करम भी हो जाएगा फिर क्या करोगे आगे तो बच्चों आपका एक्सरसाइज 1.3 आज खतम होता है कल आपका एक नया चैप्टर होगा 1.4 कल पढ़ेंगे 1.4 अभ्यास कल पढ़ेंगे इसको नेक्स्ट डे कंच्छा नो की अंसी आईटी मैट्स की लाइब आप देख रहे हैं विल्पुल फ्री जितने भी नए चात्र आए हैं चैनल को तुरंट सब्सक्राइब कर लें जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे तुरंट क्या मिलेगा सब्सक्राइब करते ही आपको तुरंट चैनल के सारी जितने वीडियो मिल जाएंगे और आप आराम से पढ़पा होगे ताइम याद रखो सामको 7 बजे से रात के 8 भोग जब एदग minha लोगॉऑ को फे लिसा वीए लोगras, के लिसा वार, को फ दो हावक में रहें ka